हेलो गाइस, मैं हूं काजल और आप देख रहे हो kajal ki kitchen। तो फ्रेंड्स, हर गर्भवती महिला जो है एक मां बनने का सुख प्राप्त करना चाहती है, क्योंकि मैरिज के बाद मतलब कि शादी के बाद जो है एक गर्भवती महिला को जल्द से जल्द ये लगता है कि हम जो है एक माँ बन जाए। उसके बाद जब हमें कंसीव हो जाता है तो बहुत खुशी की बात होती है और घर में भी बहुत ही खुशी का माहौल जो है बन रहा होता है। आजकल जो है बहुत सारी महिलाएं को जो दिक्कत हो रही है, माँ नहीं बन पा रही हैं, बट जब कोई माँ बन जाती है तो उसके अंदर एक सोचने की ये क्षमता ज़रूर होती है कि मेरे गर्भ के अंदर बेबी बॉय है या बेबी गर्ल है। इंडिया में इसको बैन किया गया है, मगर बाहर के कंट्री में जो है इसको बता देते हैं। मगर वहीं पे हमारे जो बड़े बुजुर्ग हैं और जो हमारे घर की ओल्ड वाइफ्स होती है वो हमारे रहन सहन को देख करके प्रेगनेंसी के दौरान, जैसे कि हमारी बॉडी जो भी मूवमेंट करती है, जैसी हमारी बॉडी दिखती है, उसके अनुसार जो है हमें बहुत सारी महिला बता देती हैं कि हमारे गर्भ में लड़का है या लड़की है। फ्रेंड्स, ये बात आपने अपने अंदर भी देखी होगी। अगर आपका आठवां या नौवां महीना चल रहा होगा या छठा या पांचवा चल रहा होगा, तब भी बहुत सारी गर्भवती महिला ने जो है आपको देख करके बहुत अंदाजे लगाए होंगे कि गर्भ में लड़का है या लड़की है। आपने भी बहुत सारे ऐसे लक्षण चुने होंगे कि गर्भ में लड़का होने के ये लक्षण होते हैं या गर्भ में लड़की होने के ये लक्षण होते हैं। आज मैं आपको बताऊंगी कि आपको जो है प्रेगनेंसी के दौरान खुजली से आप कैसे समझ सकते हो कि गर्भ के अंदर लड़का है या लड़की है। और मेरी कुछ सब्सक्राइबर ऐसी हैं जिन्होंने मुझे अपना एक्सपीरियंस शेयर किया है कि हमको जो है प्रेगनेंसी के दौरान खुजली हुई थी या नहीं हुई थी, ये भी मैं, मैं आपको बताऊंगी और उनको बेबी बॉय हुआ है। और साथ में आपको ये भी बताऊंगी कि प्रेगनेंसी के दौरान मुझको जो है खुजली का कितना दिक्कत थी या नहीं थी, खुजली मेरे बॉडी में जो है ज़्यादा हुई थी या नहीं हुई थी, जो पेट के ऊपर आपके निशान आ जाते हैं वो क्यों आ जाते हैं, कौन सी कंडीशन में आ जाते हैं, वो पेट के निशान मेरे पेट पे है या नहीं है, ये भी मैं आपको बताऊंगी। तो फ्रेंड, आपको वीडियो को फुल वॉच ज़रूर करना है ताकि आपको फुल इन्फॉर्मेशन मिल सके। अगर कोई भी इंसान वीडियो पहली बार देख रहा है तो उसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर ऑन करना है ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आप तक आए और आप मेरी videos को देख सकते हो। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहला बात है ये है कि खुजली क्यों होती है। तो फ्रेंड देखिए, ये खुजली जो है वो अगर आपको थर्ड तिमाही में ज़्यादा होने लगती है, सेकंड और फर्स्ट में जो है आपको कम होती है, मगर जैसे ही आपका तीसरा तिमाही लगता है, मतलब कि तीसरे तिमाही के बाद जो है आपका पेट जो है, आपका गर्भाशय जो है वो बहुत ही तेज़ी से बढ़ने लगता है, क्योंकि शिशु का विकास भी बहुत तेज़ी से होता है लास्ट के तीन महीनों में। तो आपके बॉडी के अंदर भी जो आपका गर्भाशय है जहाँ पे बच्चा रहता है उससे भी बहुत ज़्यादा विकास होने लगता है, जिसके कारण क्या होता है कि आपकी बॉडी जो है वो खिंचने लग जाती है। जब बॉडी खिंचती है तो उसके अंदर जो है एक रूखापन आता है और एक ड्राइनेस आती है।
जब ड्राइनेस आती है तो जब आप वहाँ पे खुजाते हो तो वहाँ पे जो है निशान आ जाते हैं। मगर ये खुजली आपको ज़रूरत से ज़्यादा हो तो आपको अपने डॉक्टर से ज़रूर दिखाना चाहिए। अगर वहीं पे मैं बात करूँ कि किसी महिला को जो है अपने प्राइवेट पार्ट में जो है बहुत ज़्यादा खुजली हो रही है, बहुत ज़्यादा ईचिंग हो रही है, तो आपको क्या करना है कि आपको अपने डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करना है। अगर डॉक्टर भी ये खुजली हो रही है तो पहली बात तो आपको ये देखना है कि आपको, आप जब यूरिन पास करते हैं तो यूरिन पास करते टाइम जो है आपको उसको क्लीन ज़रूर करना है और अपने प्राइवेट पार्ट को जो है हमेशा क्लीन करके रखना है। इससे आपको जो है कहीं हद तक आराम मिल सकता है और कहीं हद तक जो है आपकी खुजली की समस्या में राहत मिल सकती है, क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान खुजली होना बहुत ही आम बात होती है, क्योंकि आपका गर्भाशय बढ़ रहा है, आपका पेट बढ़ रहा है, तो उसके अंदर रूखेपन के लिए आपको मॉइस्चराइज़र जो है लगा के रखना है। कोई भी क्रीम या फिर नारियल तेल जो है आपको अपने पेट के ऊपर अप्लाई करना है, ताकि आपकी स्किन जो है, आपके पेट पर जो खिंचाव है वो बहुत ज़्यादा कम दिखे। बहुत सारे निशान जो है आपके चेस्ट पे भी होते हैं, पेट पे भी होते हैं और थाइस पे भी होते हैं, क्योंकि यहाँ की स्किन जो है बहुत ज़्यादा बढ़ती है हमारे प्रेगनेंसी के दौरान। यहाँ का मांस जो है बहुत ज़्यादा बढ़ता है, तो इसलिए जो है अपनी बॉडी को जो है मॉइस्चराइज करके रखना है ताकि आपको राहत मिल सके। और वहीं पे अगर हम बात करते हैं फ्रेंड्स कि खुजली के दौरान महिला को, जिन महिलाओं को ज़्यादा खुजली होती है, क्या उनको लड़का होता है या फिर लड़की होती है? तो फ्रेंड मैं अपने एक्सपीरियंस से बता सकती हूँ, जो मेरा एक्सपीरियंस है, ये बात सब पे सटीक लक्षण बैठेगा या नहीं बैठेगा ये तो मुझको नहीं पता, आफ्टर डिलीवरी ही पता लगेगा। बट मुझे मेरी प्रेगनेंसी के दौरान बिल्कुल भी खुजली का एहसास ही नहीं हुआ है। अगर आपको बहुत ज़्यादा खुजली हो रही है तो पहली बात तो यह है कि आपको जो है खुजाला नहीं है। अगर आपको खुजली मच भी रही है तो आपको बहुत ज़्यादा मन कर रहा है खुजाने का, तो आपको पहली बात तो यह है कि नखूनों से नहीं खुजाना है। नखूनों से खुजाओगे तो इन्फेक्शन का हंड्रेड एंड वन परसेंट जो है वो चांस हो जाता है। तो मैं आपसे यही बोलूँगी कि आपको जो है एक कॉटन का कपड़ा लेकर के या कॉटन की चुन्नी लेकर के उससे खुजाना है, मतलब कि उससे सहलाना है अपने पेट को, खुजाना बिल्कुल भी नहीं है। क्योंकि अगर आप खुजाओगे ना उस चीज़ को तो आपके जो है निशान आ जाएंगे और आफ्टर डिलीवरी वो निशान चले तो जाएंगे, मगर उन निशानों को जाने में जो है टाइम लगता है। बट कहीं पे अगर हम कोई भी फंक्शन में जाते हैं तो वो निशान जब दिखते हैं तो थोड़ा सा ऑड लगता है जब हम साड़ी वगैरह पहनते हैं, तो इसलिए वो निशान आए ही ना, तो आप उसके लिए जो है ना अपने पहले से ही केयरिंग कीजिए। जैसे कि आपका पहला या दूसरा महीना भी चल रहा है तब से जो है आप अपने बॉडी को जो है एक मॉइस्चराइज़र लगा करके रखिए, उसके अंदर जो है आप क्रीम लगा के रखिए, आप नारियल का तेल लगा के रखिए। अगर आप पूरी प्रेगनेंसी में ऐसे करते हैं तो आपको जो है खुजली की समस्या बहुत हद तक जो है वो कम हो जाएगी। और फ्रेंड, जिन महिलाओं को खुजली नहीं होती है, तो मुझको जो है बिल्कुल भी खुजली नहीं हुई थी और मुझको जो है नॉर्मली खुजली हुई थी, तो मुझे जो है बेबी बॉय हुआ है। वहाँ पर ही ओल्ड वाइफ्स जो बताती है, जिन महिलाओं को बहुत ज़्यादा खुजली की समस्या होती है उनको जो है बेबी गर्ल होती है। फ्रेंड्स, ये चीज़ जो है ना मैंने अपनी फ्रेंड्स में भी देखा है और मेरी कुछ ऐसे सब्सक्राइबर हैं जिन्होंने मुझे बताया कि ड्यूरिंग प्रेगनेंसी जो है हमको बहुत ज़्यादा खुजली की प्रॉब्लम हुई थी और इससे जो है हमको बेबी गर्ल हुई। अब फ्रेंड्स, आपके दिमाग का क्लियर हो गया होगा क्वेश्चन कि खुजली का क्या मतलब है। और अगर आपका मन में कोई भी डाउट हो तो आप मुझको मैसेज करके ज़रूर कमेंट्स कर सकते हो। जो भी आपके मन में डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट किया करो, मैं आपके डाउट को ज़रूर क्लियर करूँगी। बट आपको ये ज़रूर सोचना है, अब ये नहीं करना है आपको कि हमको जो है ना बहुत ज़्यादा खुजली हो रही है तो क्या पता हमारे बेटा तो बेटा नहीं होगा, हमारे बेटी होगी। देखिए फ्रेंड, अपने प्रेगनेंसी को बिल्कुल भी आपको डिप्रेशन में नहीं लेकर के जाना है। बस ये आप एक अंदाज़ा लगा सकते हो कि आपके गर्भ में लड़का है या लड़की है। ये जो लक्षण होते हैं ये सिर्फ आपके अंदाज़ा लगाने के ऊपर होते हैं। और फ्रेंड्स, जो भी मेरे लक्षण होते हैं ना, तो उसमें से जो है कल भी मुझको एक मैसेज आया था कि मैम हमारा जो है छः बज के पाँच मिनट पे जो है बेटा हुआ है। तो कुछ लक्षण तो किसी के ऊपर सटीक बैठते हैं और किसी के ऊपर नहीं बैठते हैं। तो आप बस भगवान से सुबह शाम यही प्रार्थना कीजिए कि हमारी जो है एक नॉर्मल डिलीवरी हो सके और आफ्टर डिलीवरी मैं और मेरा बच्चा जो है वो स्वस्थ रहें, यही कामना कीजिए बस। जो भी होगा भगवान ने अच्छा ही दिया होगा और भगवान का आशीर्वाद समझ करके ही आपको अपने प्रेगनेंसी को हेल्दी और हैप्पी रखना चाहिए। क्योंकि फ्रेंड्स आपको पता है ना, इस टाइम पे जो है एक माँ बनना भी बहुत ही बड़ी मुश्किल की बातें हो रही है। तो आपको माँ बनने का सौभाग्य मिला, ये बहुत ही अच्छी बात है। मिलती मैं आपको नेक्स्ट video में, तक अपना और अपने बच्चे का ध्यान रखिए।